नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि बिगमुसी AB टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, बिगमुसी AB टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और बिगमुसी AB टैबलेट की वज़से क्या साइड इ बिगमुसी AB टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, बिगमुसी AB टैबलेट के अंदर सौल्ट कंपोजीशन AC ब्रोफाइलिन 100MG और N एसिटाइल सिस्टिन 600MG होता है, AC ब्रोफाइलिन अस्थमा और ब्रॉंकाइटिस के वज़से होने वाले लक्ष बिगमुसी AB टैबलेट का उप्योग अस्थमा होने पर, ब्रोफाइटिस होने पर, फैफरो में जमा बल्गम को बाहर निकालने के लिए और Chronic Obstructive Pulmonary Disorder होने पर किया जाता है, Chronic Obstructive Pulmonary Disorder को COPD भी कहते हैं, अस्थमा और COPD होने पर व्यक्ति को सांस लेने में परेशानी होना, सांस फूलना, सांस लेते समय CT जैसी आवाज आना, छाती में जकडन और खासी होना आदी लक्षण अस्थमा और COPD होने पर हो सकते हैं, बिगमुसी AB Tablet वायुमारक की मास पेशियों को रिलैक्स करके और फेफरों के सांस लेने के रास्ते को चोड़ा करती हैं, बिगमुसी AB Tablet को लेने के बाद फेफरों के वायुमारक चोड़े हो जाते हैं, जिसकी वज़स से अस्थमा और COPD से पीडित व्यक्तियों को सांस लेने में आसानी हो जाती है, बिगमुसी AB Tablet अस्थमा और COPD होने पर सांस फूलना और सांस लेने में परेशानी होना आदी लक्षणों को ठीक करती हैं, और इन लक्षणों को रोकने में भी मदद करती हैं, साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्ति हैं, जैसे पेट में दर्ध, पेट में बेचनी, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, सिर्चक्राना, घबराहट होना, सीने में जलन होना, भूप कम लगना, तवचा पर खुजली होना, तवचा पर रैशिस होना, शरीर में ठकान होना, सिर्दर्ध होना और दस्थ होना अब हम डिसकस करेंगे कि बिगमुसी AB टैबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है। बिगमुसी AB टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रिक्मेंडेड होता है। आम तोर पर 14 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर बिगमुसी AB टैबलेट को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। बिगमुसी AB टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको बिगमुसी AB टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की बिगमुसी AB टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। 14 साल से कम उम्र के बच्चों को बिगमुसी AB टैबलेट को देना रेक्मेंडेड नहीं है। अस्थमा और COPD को अच्छी तरह से नियंत्रण में रखने के लिए आपको धूमरपान नहीं करना चाहिए। और धूल, पोलुशन, खराब मौसम और फैट्री से निकलने वाले धुए ववाहनों से निकलने वाले धुए के संपर्क में आने से बचना चाहिए। इसके अलावा ज्यादा ठंडे पानी का सेवन करने से बचना चाहिए। ब्लड प्रेशर कम होने पर, दिल का दौरा पढ़ने पर, दिल की धड़कन अनियमित होने पर, लिवर और किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर बिगमुसी AB टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डौक्तर की सलाह के बिना बिगमुसी AB टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को बिगमुसी AB टैबलेट को डौक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका बिगमुसी AB टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। झाल